हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with RONIT। दोस्तों आज हम बात करेंगे article 21 से रिलेटेड सभी केस लॉज पे कि article 21 में कौन-कौन से case law बहुत इंपॉर्टेंट है और आखिर में article 21 जो बना है राइट टू प्राइवेसी को लेकर, राइट टू होमोसेक्सुअलिटी को लेकर, non payment of minimum wages को लेकर के, और उसके बाद से पब्लिक हैंगिंग को लेकर के, राइट टू लिवलीहुड को लेकर के, राइट टू शेल्टर को लेकर के, right to health को लेकर के, इन सभी से जो भी रिलेटेड मैटर्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा जो भी जजमेंट पास किए गए हैं, इन सारे एस्पेक्ट्स की हम बात करेंगे। पहले तो हम जान लें कि article 21 में हमको प्रोवाइड क्या किया गया है, article 21 कहता क्या है, इसके बारे में हम यहाँ पे जानने का कोशिश करेंगे कि आर्टिकल 1 में हमारा कितना वाइडर स्कोप है। तो यहाँ पे बताया जाता है no person shall be deprived, no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to procedure established by law. जब तक प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड नहीं करता है, जब तक कानून के द्वारा ही हमारे अधिकारों से हमसे को वंचित किया जा सकता है, अन्यथा हमको वंचित हमारे अधिकारों से नहीं किया जा सकता है। इसमें हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट case law आता है मेनका गांधी का केस आता है। Maneka Gandhi case Supreme Court overruled A K Gopalan case and winded the scope of article 21, और इसका 21 के स्कोप को इतना बड़ा कर दिया गया है, इसमें हर एक चीज आ जाता है article 21 में। The court upheld the procedure contemplated under article 21 could not be unfair and unreasonable. जो भी article 21 में बताया गया वो अनफेयर नहीं होना चाहिए और अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए। It should be just, fair and reasonable. जो भी मामला होना चाहिए article 21 के अकॉर्डिंग वो जस्ट होना चाहिए, फेयर होना चाहिए एंड रीजनेबल होना चाहिए। Similarly law under article 21 should embodied the principle of natural justice. जो भी article 21 के अकॉर्डिंग लॉ अप्लाई होता है वो प्रिंसिपल जूरिस्प्रूडेंस के नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पे क्या होना चाहिए, बेस्ड होना चाहिए। अगर जूरिस्प्रूडेंस के नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पे अगर वो डिपेंड नहीं है, अगर वो बेस्ड नहीं है, फिर वो लॉ डेरोगेट्स विथ फंडामेंटल राइट्स हो जाएगा। ठीक, फिर आगे हम बात करते हैं article 21 is controlled by article 19। मित्रों मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक गोल्डन ट्रायंगल बनता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, आर्टिकल 14 का, आर्टिकल 19 का एंड article 21 का। इन तीनों को मिला करके एक बहुत बड़ा गोल्डन ट्रायंगल बनता है और ये तीनों बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे पार्ट 3 में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 में। यहाँ पे बताया गया था law must be satisfy the requirement of article 19 is also. The court elaborate that right to life is not merely confined to physical existence but it include the right to live, right to live in the human dignity. यहाँ पे बताया गया है कि सिर्फ एक जानवरों के जैसे जीना ही जीना नहीं होता है, हम जीवन पाए हैं जीने के लिए तो हमारा जीवन जो होना चाहिए वो गरिमापूर्ण जीवन होना चाहिए, सम्मान के साथ होना चाहिए, विथ डिग्निटी हमारा लाइफ जो है, जो हम जी रहे हैं लाइफ, ये डिग्निटीपूर्ण होना चाहिए। फिर हमारे पास एक नेक्स्ट केस आता है in Francis Carlill versus Union Territory of Delhi AIR 1981. Supreme Court upheld the right to life is not limited to merely animal existence. अगर हम जी रहे हैं तो हम जानवरों की तरह से ना जिए, हमें क्या चाहिए, हमें एक डिग्निटीपूर्ण, हमें एक गरिमापूर्ण जीवन का अधिकार है। वो, वो अधिकार हमें कौन देता है? हम वो अधिकार हमको देता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का article 21 देता है। यहाँ पे article 21 के बारे में बताया गया है, there must be a valid law. जो article 21 होता है वो वैलिड लॉ होना चाहिए। The procedure provided in the law must be just, fair and reasonable. जो भी लॉ होना चाहिए article 21 के अकॉर्डिंग वो जस्ट होना चाहिए, फेयर होना चाहिए एंड रीजनेबल होना चाहिए। इसी के प्रिंसिपल पे बेस्ड है हमारा article 21, मोस्टली इसी की बात करता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, law must be satisfy the requirement of article 14 and 19। मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि article 14, article 19 और article 21 का एक गोल्डन ट्रायंगल बनता है, जो कि पार्ट 3 में हमको अच्छे तरह से डिफाइन किया गया है। अब हम केस लॉस की बात करते हैं कि किस किस प्रकार से हमको प्रोटेक्शन देता है article 21। Various aspect of right to life and personal liberties के बारे में हम बात करेंगे कि आखिर में कहाँ कहाँ पे हमको, अ, article 21 की आवश्यकता पड़ती है, जैसे हमारे राइट को लेकर के, हमारे लाइफ को लेकर के, पर्सनल लिबर्टीज को लेकर के किस किस प्रकार से। तो पहला हम बात करते हैं prohibition on dance bar. Dance bar पे प्रोहिबिशन लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में एक केस लाया गया था। तो इस केस में क्या बताया जा रहा है, in Indian and restaurant association versus state of Maharashtra 2019, ये 2019 का केस है। Supreme Court upheld that there can not be a total prohibition on dance bar of, uh, dance bar in Maharashtra. Supreme Court of India के द्वारा कहा गया था कि डांस बार पे हम टोटल प्रोहिबिशन नहीं लगा सकते हैं, पूर्ण तरह से पूर्णतः रोक उस पर नहीं लगा सकते। Supreme Court quash the complete complete prohibition on serving alcohol in dance bar. Supreme Court of India के द्वारा कहा गया था कि मैं डांस बार पे जो अल्कोहल सर्व किया जाता है मैं उस पर टोटल रोक नहीं लगा सकता हूँ। फिर एक हमारा नेक्स्ट जो केस आता है राइट टू प्राइवेसी को लेकर के आता है, और इसी के साथ साथ एक केस आता है आधार कार्ड से रिलेटेड, जो कि दोनों केस किया गया है जस्टिस के एस पुट्टास्वामी के द्वारा, के एस पुट्टास्वामी के द्वारा ये केस किया गया। एक 2017 में किया गया था, एक 2018 में किया गया था। जो 2017 में किया गया था केस वो फंडामेंटल राइट्स को लेकर के था कि फंडामेंटल राइट्स को हमारे क्या किया जा रहा है, ब्रीच किया जा रहा है। किस प्रकार के फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी को लेकर के जो 2017 का मामला था राइट टू प्राइवेसी को लेकर के था, और जो 2018 का मामला था वो आधार कार्ड से रिलेटेड मामला था। जो 2017 का मामला था इसमें क्या बताया जाता है, the Supreme Court held that right to privacy is a fundamental right and it's it protected under Article 21. Court overruled MP Sharma cases and Kharak Singh cases to the extent that held the right to privacy is not a fundamental right.
एमपी शर्मा के केस में और खड़क सिंह के केस में बताया गया था कि फंडामेंटल जो हमारा राइट टू प्राइवेसी है वो हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन रिटायर्ड जस्टिस के एस पुट्टास्वामी के केस में बताया गया कि हमारा जो प्राइवेसी है वो हमारा फंडामेंटल राइट्स है। फिर आधार कार्ड का एक मामला आता है, आधार कार्ड का मामला 2018 में आता है। इसमें क्या बताया जाता है, Supreme Court upheld the constitutional validity of Aadhaar after reading down and striking down certain provision. जब सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला गया तो इसमें क्या किया, कुछ प्रोविजन को उसने स्ट्राइकिंग डाउन कर दिया, कुछ प्रोविजन को उसने हटा दिया था। फिर अब आगे हम जो बात करते हैं offence of adultery in unconstitutional, जो ऑफेंस है एडल्ट्री का उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा। इसमें कौन सा केस है, in Joseph Shine versus Union of India 2018 का ये मामला है। Supreme Court struck down section 497 of Indian Penal Code and unconstitutional, इसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया, संविधान के द्वारा असंवैधानिक कर दिया गया। Court held that it violated women's right to dignity and hence it infringe article 21। ये महिलाओं के अधिकार को क्या करता था, ये आर्टिकल जो, ये सेक्शन जो था वो महिलाओं के अधिकार का हनन करता था, इसीलिए इसको क्या कर दिया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा। फिर जो हम नेक्स्ट केस की बात करते हैं, होमोसेक्सुअल एक्ट्स आर कॉन्स्टिट्यूशनल, जो होमोसेक्सुअल एक्ट्स है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया in Navtej Singh Johar versus Union of India के केस में 2019 में। Supreme Court declared section 377 of Indian Penal Code unconstitutional in far as it criminalise homosexual acts between consenting adults. 377, धारा 377 बहुत चर्चा में था। धारा 377 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा पार्शली, टोटल नहीं अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया गया, उसके कुछ प्रोविजंस को क्या कर दिया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया है। फिर आगे जो हमारे पास नेक्स्ट केस आता है, non payment of minimum wages. अगर किसी को मिनिमम वेजेस नहीं पे किया जाता है तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, ये सारी बातें article 21 में बताई गई हैं। In People's Union for Democratic Rights versus Union of India A I R 1982, court held that non payment of minimum wages is violation of article 21। अगर किसी मजदूर को अगर उसका मिनिमम वेजेस नहीं पे किया जा रहा है तो ये वायलेशन है किसका, article 21 का वायलेशन यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर हम बात करते हैं life right to livelihood. Right to livelihood में बताया गया इन, इन इसका केस का नाम है Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation A I R 1986। Supreme Court held that right to life include right to livelihood also. Right to life में ही राइट टू लिवलीहुड को क्या किया गया, इंक्लूड किया गया। फिर हमारे पास नेक्स्ट केस आता है राइट टू शेल्टर का। In Chameli Singh versus State of UP 1996, Supreme Court held that right to shelter is a fundamental right under article 21। Shelter पाने का भी अधिकार जो हमारा दिया गया है article 21 में। देन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट केस आता है यहाँ पे रिप्रोडक्टिव चॉइस का। In Suchita Srivastava versus Chandigarh administration A I R 2010 Supreme Court held that right to make reproductive choice, right to make reproductive choice, decision to produce child और नॉट, ये महिलाओं पे डिपेंड कर रहा है, is include in article 21। मतलब बता रहा है कि कोई महिला अपना बच्चा पैदा करना चाहती है कि नहीं करना चाहती, कोई पुरुष अपना बच्चा पैदा करना चाहता है कि नहीं चाहता है, ये भी article 21 के अंदर इसको भी क्या किया गया है, इंक्लूड किया गया है। फिर बात करते हैं right to health का। Right to health in Parmanand Katara versus Union of India A I R 1989 Supreme Court held that all doctors, private or government, are obliged to external medical assistance to injury immediately without asking for legal formalities. यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि Parmanand Katara versus Union of India में ये बात बताई गई थी कि अगर कोई किसी भी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है या कहीं उसको चोट लग जाती है तो पहले उसको ये नहीं कहा जाएगा कि पहले आप जाइए कानूनी कार्रवाई करके आइए। डॉक्टरों का ये कर्तव्य बनता है कि पहले आप उनको दवा देंगे, उसके बाद से कानूनी कार्रवाई बाद में होगी। इसीलिए यहाँ पे केस आया है right to health से रिलेटेड परमानंद कटारा जी का। फिर आगे जो केस हमारे पास आता है right to sleep को लेकर के, ये भी article 21 में ही इंक्लूड है। In Ramlila Maidan versus Home Secretary Union of India Supreme Court held that right to sleep is a fundamental right as it is biological and essential elements of basic necessity of life. सोने का अधिकार भी हमारा क्या हो, हमारा फंडामेंटल राइट है, ये भी article 21 में कन्वर्ट होता है, आता है। Arrest of judgment debtor in Jolly George Varghese versus State of Cochin A I R 1918 417 Supreme Court held that arrest and detention of honest, uh, honest judgment debtor is absence of wilful failure to pay despite sufficient means is violate of article 21। इसमें ये बात बताई गई थी। फिर उसके बाद से बॉन्डेड लेबर की बात आती है। जो बॉन्डेड लेबर होता है वो भी article 21 में ही कन्वर्ट होता है। बॉन्डेड लेबर का मतलब होता है बंधुआ मजदूर। In Neeraj Chaudhary versus State of MP A I R 1984 Supreme Court held that bonded labour should be identify and rehabilitate. जो भी बॉन्डेड लेबर हैं, जो जिसको पता पता चल रहा है कि अच्छा ये बंधुआ मजदूर है, तो उनको क्या किया जाएगा, वहाँ से छुड़ाया जाएगा और उनको आज़ादी की ज़िंदगी दी जाएगी। Right to die की बात भी article 21 करता है। In Gyan Kaur versus State of Punjab 1996 में बताया गया Supreme Court held that right to life does not include right to die. Right to life में right to die को इंक्लूड नहीं किया गया है। ठीक, उसके बाद से passive EUTHANASIA के कॉन्सेप्ट को बताया गया, एक्टिव यूथेनेसिया के कॉन्सेप्ट को बताया गया common cause versus Union of India के case. In Anura Aruna Ramchand, Ramchandra Shanbhag versus Union of India A I R 2011 Supreme Court held that in certain cases passive EUTHANASIA is allowed. Passive EUTHANASIA वो यूथेनेसिया होती है जिसमें अगर आदमी वेजिटेटिव स्टेट में रहता है, सिर्फ और सिर्फ जी रहा है जीने के लिए, जो ना कुछ कर पा रहा है, ना, ना जीने लायक है, ना उठने लायक है, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बताया कि passive EUTHANASIA इंडिया में दिया जा सकता है। फिर इसके बाद से जो नेक्स्ट केस आता है सेल्फ डिटेंशन ऑफ जेंडर।
In national legal service authority, जिसको NALSA versus union of India A I R 2014 की बात की जाती है, जिसमें ट्रांसजेंडर की बात की गई है। इसी केस के माध्यम से ट्रांसजेंडर को आ, क्या कहते हैं, पर्सनल article 21 के अंदर पर्सनल लिबर्टीज की गारंटी किया गया। फिर उसके बाद से जो नेक्स्ट केस आता है child right से रिलेटेड है। इन Bachpan Bachao Andolan versus union of India A I R 2011, Supreme Court held that sexual, physical and emotional abuse of children detained in circus is violation of article 21। इसमें यह बताया गया है कि जो भी लड़के हैं जिसको फिजिकल तरीके से, इमोशनल तरीके से वहाँ पे एब्यूज़ किया जाता है, अगर वो बच्चे किसी भी सर्कस में हैं तो वो वायलेशन हो रहा है article 21 का। Right to free legal aid. In M H Hoskote versus state of Maharashtra A I R 1978, Supreme Court held that right to free legal aid is a part and a parcel of right to life and liberty. Article 39 A में डिफाइन किया गया है फ्री लीगल एड को। फ्री लीगल एड वो होता है जिसको कि मुफ्त विधिक सहायता कहा जाता है, जो कि नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी के द्वारा, जो कि स्टेट लेवल पे दिया जाता है, और उसके बाद नेशनल लेवल पे दिया जाता है नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी के द्वारा, स्टेट लेवल पे स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी दिया जाता है, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर district legal service authority provide किया जाता है। ये right to free legal aid हो गया। अब right to speedy trial की मैं बात करना चाहता हूँ। In Hussainara Khatoon versus state of Bihar, Supreme Court held that right to speedy trial is a fundamental right and it is implicated in article 21। Right to speedy trial, अगर कोई भी पर्सन जेल में बंद है तो उसकी स्पीडी ट्रायल के लिए यहाँ पे जल्दी से केस चलाया जा सकता है। ये क्योंकि ये उसके वायलेशन होता है article 21 का, इसीलिए यहाँ पे right to speedy trial को भी article 21 का हिस्सा माना गया। fair investigation की बात की जा रही है। In Nirmala Singh Kahlon versus state of Punjab A I R 2009, Supreme Court held that fair trial includes fair investigation. Fair trial में ही fair investigation भी इंक्लूड है। Keeping under trials with convicts in Sunil Batra versus Delhi administration A I R, Supreme Court held that that keeping under trials with convicts in jail offender article 21। Sunil Batra के केस में बताया जा रहा है कि जो जेल में जो कैदियों के साथ जो बुरा बर्ताव किया जाता है उससे रिलेटेड ये मामला है। Right against handcuffing in Prem Shankar versus Delhi administration A I R 1918, Supreme Court held that the handcuffing is the prima facie inhuman, arbitrary and unreasonable. Handcuffing should be uh, restored to when there is a clear and present, uh, present danger of escape. अगर आदमी को लगे, अगर पुलिस वाले को लगे कि हाँ ये हमारे लिए बहुत ही डेंजर पैदा कर देगा ये व्यक्ति, तभी उसको हैंड कफिंग किया जाएगा, तभी उसको हथकड़ी लगाई जाएगी, अन्यथा उसको हथकड़ी नहीं लगाई जाएगी। ये बात बताया गया है प्रेम शंकर के केस में। फिर आगे आ जा रहा है use of third degree method. Third degree का मतलब होता है कि जो पुलिस के द्वारा जो टॉर्चर किया जा रहा है उसी की बात बताई जा रही है। Kishore Singh versus state of Rajasthan A I R 1981, Supreme Court held that the use of third degree method by police is violation of article 21। जहाँ पे पुलिस के द्वारा मारा पीटा जाता है वहाँ पे वायलेशन होता है article 21 का। Ban on smoking in public places in Murli S Deora versus Union of India AIR 2002, Supreme Court held the direct the government to issue order banning smoking in public places considering the adverse effect of smoking on non smoking. मतलब बताया जा रहा है कि ये बुरा प्रभाव पड़ेगा अगर खुले में कोई भी व्यक्ति सिगरेट पी रहा है तो ये दूसरे व्यक्ति के ऊपर बुरा प्रभाव पड़ेगा जो कि सिगरेट नहीं पीता है। उसके बाद से जो नेक्स्ट केस की बात करते हैं, पब्लिक हैंगिंग की बात करते हैं। In Attorney General of India versus Lakshman Devi, Supreme Court held that the execution of death sentence by public hanging is violation of article 21। ये इसमें बताया जा रहा है। Hanging by rope in Deena versus Union of India, Supreme Court held that hanging by rope does not violate article 21। अगर कोई रस्सी से अपना गला घोट के जान दे रहा है, कोई फांसी लगा रहा है, तो वो article 21 का वायलेशन नहीं होगा। Delay in execution of death sentences in TV Venkataraman versus State of Tamil Nadu, Supreme Court held that the delay in execution of death sentence is violation of article 21। अगर डिले हो रहा है एग्जीक्यूशन करने में डेथ सेंटेंस को तो ये वायलेशन है article 21 का। फिर कस्टोडियल टॉर्चर की बात करता है in Nilmati Behura versus State of Odisha के मामले में, Supreme Court awarded compensation to the family of deceased who dies in police custody due to beating. अगर किसी के द्वारा नीलवती बोहरा के केस में ये बताया गया कि अगर कोई भी व्यक्ति पुलिस कस्टडी में अगर उसको पुलिस के द्वारा पीटा जा रहा है और वो मर जाता है व्यक्ति, तो पुलिस वाले लाइबल होंगे उस व्यक्ति को कंपनसेशन, उसके परिवार को कंपनसेशन देने के लिए। फिर जो नेक्स्ट केस आता है हमारे पास, in D K Basu versus State of West Bengal, Supreme Court laid down the guideline to be followed the investigation agency in case of arrest and detention. किस तरह से अरेस्ट और डिटेंशन में किस तरह से गाइडलाइन बताई गई है डी के बासु के केस में बताया जा रहा है। In Joginder Kumar versus State of UP, Supreme Court laid down the guideline providing arrest of persons during investigation. किस तरह से अगर आदमी किसी को भी अरेस्ट कर लिया जा रहा है तो किस तरह से उसका इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, इसके गाइडलाइन को यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर compensation for violation of article 21 in Rudal Shah versus State of Bihar के केस में ये बताया जा रहा है कि Supreme Court held that court have power to award compensation in appropriate case of violation of article 21। अगर किसी के द्वारा, अगर पुलिस वालों के द्वारा अगर किसी भी व्यक्ति को फर्जी गिरफ्तार कर लिया जा रहा है तो article 21 का उसका वायलेशन हो रहा है, तो पुलिस वाले की तरफ से किस तरह से यहाँ पे व्यक्ति को कंपनसेशन दिलाया जाएगा। फिर इसमें तमाम केसेस आते हैं राइट टू article 21 से, जैसे प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट का in, in Vishakha versus State of Rajasthan, Supreme Court laid down guideline to prevent sexual harassment of work place in womens के द्वारा, यहाँ पे ये केस बताया गया। फिर राइट टू क्लीन इन्वायरमेंट से रिलेटेड आता है। फिर रूरल लिटिगेशन एंड इंटाइटलमेंट केंद्र वर्सेज स्टेट ऑफ यूपी का केस आता है। फिर एमसी मेहता का केस आता है जो कि इन्वायरमेंटल से रिलेटेड है। फिर Indian Council for Eco Environmental Legal Action versus Union of India का केस आता है। फिर वेल्लोर सिटीजन वेलफेयर फोरम का केस आता है वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 1996 का। तो दोस्तों इसमें यही सारे केसेस आते हैं article 21 में। तो जितना वाइडर इसका स्कोप था article 21 का, जितने भी case law इसमें फॉल करते थे article 21 में, उन सारे केस को मैंने कवर करने का कोशिश किया। अगर कोई भी case law छूट जाता है तो फिर मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको कवर करने का कोशिश करूँगा। Viewers, thanks for watching this video. अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने नियर एंड देयर को, जो भी आपके फ्रेंड रिलेटिव होंगे उसको ये शेयर करें, जिससे कि उनको भी इस टाइप की जानकारी मिल सके। और बहुत बहुत धन्यवाद।